आप सभी को जय माता दी, जय भोलेनाथ। मैं आपकी अपनी गुरु माँ अंजनी देवा। आप सब जानते हैं कि आज से होलाष्टक प्रारंभ हो गया है। ये बड़ी विशेष जानकारी है जो मैं अपने इस चैनल के माध्यम से आप सभी को दे रही हूँ। <clears throat> होलाष्टक आप सब जानते होंगे, किंतु मैं आपको बता दूं होलाष्टक कब से प्रारंभ होता है और होलाष्टक क्या है। होलाष्टक आज से लगा है, यानी जब भी फागुन मास में अष्टमी तिथि आती है, अष्टमी तिथि से लेकर और पूर्णमासी तिथि तक होलाष्टक लगता है। होलाष्टक के बहुत सारे नियम होते हैं, उन नियमों की चर्चा हम करेंगे। होलाष्टक के दिनों में कोई भी शुभ कार्य नहीं किए जाते। आप सब जानते होंगे भगवान भोलेनाथ ने जब साधना की, उस साधना को तोड़ने के लिए कामदेव भगवान को भोलेनाथ जी ने भस्म कर दिया था और रति जो है उन्होंने एक श्राप दिया था कि अगर कामदेव धरती पर नहीं होंगे तो जीवन में कोई भी सुख कार्य नहीं हो सकते। इसीलिए अष्टमी से लेकर और पूर्णिमा तक जो ये आठ दिन बनते हैं इसको होलाष्टक कहते हैं। होलाष्टक में किया गया कोई भी कार्य हमें शुभ फल नहीं देता। शादी, सगाई, किसी नई चीज की खरीदारी, कोई प्रॉपर्टी का खरीदना, यहाँ तक कि कहते हैं कि कोई सोने चांदी का सामान खरीदना इत्यादि इत्यादि हमें नहीं खरीदना चाहिए। <clears throat> होलाष्टक के नियमों का पालन करने से किसी प्रकार की समस्या नहीं आती, इसलिए इन नियमों का पालन करने से हम कहीं ना कहीं अपने धर्म से मजबूती के साथ जुड़े रहते हैं। होलाष्टक में जो हम नियम अपनाते हैं उस नियमों को खोलने के लिए हम होलिका माता की पूजा करते हैं। होलिका दहन की बात अगर हम करें, होलाष्टक के अंतिम दिन यानी कि पूर्णिमा की रात को हम सब मिलकर होलिका माता का दहन करते हैं। पहले बता दूं कि जब होलाष्टक लगता है और होलिका दहन तक के बीच में हम लोग अपनी पूजा पाठ भक्ति को बहुत बढ़ा देते हैं। कहते वातावरण में इस समय बहुत ज्यादा नकारात्मकता हो जाती है।
खुशहाली नहीं रहती, मन कभी-कभी बोर होने लगता है, मन दुखी होने लगता है, अपने ही घर घर के भीतर हमारा मन नहीं लगता। इस प्रकार से कहते हैं कि पूरे वातावरण में बहुत नकारात्मकता रहती है। और नकारात्मकता को खत्म करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, भगवान की पाठ पूजा भक्ति करते हैं। किस भगवान की पूजा इन दिनों में करना बहुत अच्छा होता है। भगवान शिव की आराधना करनी चाहिए, हरि और नारायण के रूप में भगवान की पूजा करनी चाहिए और नरसिंह अवतार की भी पूजा इन दिनों में विशेष मानी जाती है। इसीलिए भगवान का नाम जाप करते हुए हमें होलाष्टक के अंतिम दिन पूर्णिमा की रात को होलिका दहन करना चाहिए। होलिका का दहन जब होता है तो संसार की जितनी नकारात्मकता होती है वो होलिका माता की अग्नि में जलकर भस्म हो जाती है और फिर अगले दिन सुबह उठकर हम लोग खुशी का रंग यानी गुलाल के साथ होली का पर्व मनाने लग जाते हैं। होलिका की दहन की अगर हम बात कर रहे हैं और नकारात्मकता की हम बात करते हैं, तब हम सोचते हैं कि हमारे जीवन में क्या नकारात्मकता है। पहली बात तो करेंगे, अगर हमें ऐसा लगता है कि किसी ने हमारे ऊपर कोई जादू टोना कर दिया है, या फिर ऐसा लगे कि ग्रहों के दोषों की वजह से हमारा कोई काम नहीं बन रहा है, या फिर कहें कि व्यापार में उन्नति नहीं हो रही है किसी कारण से, जैसे कि ग्रहों की कोई दशा खराब होना या फिर हमारा कोई वास्तु दोष होना भी एक नकारात्मकता का प्रभाव रहता है, या फिर बच्चों का समय तो हो गया है लेकिन उम्र के अनुसार उनका विवाह जो है बहुत देर से हो रहा है, घर में खुशी का ना होना और इस प्रकार से प्रत्येक चीज जो हमारे घर में आ जाती है उसका दहन करने से, यानी होलिका माता में उस प्रकार की नकारात्मकता का दहन हमें करना चाहिए। और ये दहन प्रत्येक जन कल्याण के लिए, अपने परिवार के कल्याण के लिए प्रत्येक व्यक्ति को करना चाहिए, क्योंकि इस बार 24 तारीख को दिन रहेगा रविवार। जैसे कि आज से लेकर आज भी रविवार का दिन है और 24 तारीख को भी दिन क्या रहेगा, रविवार, जिस दिन होलिका माता का दहन किया जाएगा।
आप सब जानते हैं होलिका का जब दहन हुआ तो ये दहन जो है, ये वाली बात भी दर्शाता है कि इस दिन जो है भक्ति की जीत हुई और कहीं ना कहीं भगवान ना, नारायण का नाम लेने से। जिस प्रकार भक्त प्रहलाद ने नारायण नारायण कहते हुए अपनी भक्ति को विजय दिलाई थी, ठीक उसी प्रकार से होलिका का दहन करते समय नारायण नारायण का जाप करते रहने से भी हमारे जीवन के जो नकारात्मकता है उसको मुक्ति मिल जाती है और हमारी भक्ति का मार्ग और बढ़ने लग जाता है। दहन की क्या प्रक्रिया होती है? जहाँ कहीं भी लकड़ियों को एकत्रित करके दहन की क्रिया होती है, हमें वहाँ चले जाना चाहिए। इस वर्ष 24 तारीख को वार रहेगा रविवार, और दहन का जो समय रहेगा वो लगभग साढ़े सात बजे से लेकर और रात्रि पौने दस बजे के बीच बीच में हमें होलिका माता की पूजा करने के बाद और फिर उसका दहन कर देना चाहिए। देखिए, होलिका का दहन कहीं भी हो, पर दहन से पहले भी होलिका माता की पूजा के लिए जो लकड़ियों का समूह एकत्रित होता है उसकी पूजा करनी चाहिए। जो भी व्यक्ति होलिका माता की पूजा करना चाहते हैं, जो सुख समृद्धि, घर के सुख कल्याण की बात करते हैं, उन्हें क्या करना चाहिए? एक सफेद कलर का कच्चा सूत मिलता है बाजार से, लकड़ी के चारों तरफ तीन बार से लेकर और सात बार, यानी आप तीन बारी भी या फिर सात बार लकड़ी के समूह को तीन लपेटा कच्चे सूत से अवश्य दे दें। फिर उसके भीतर आप फूल, चावल, रोली, मिठाई और फल डालकर उस अग्नि को प्रणाम करने से पहले, जब अग्नि अभी प्रज्वलित नहीं होगी पर जहाँ वो समूह बनेगा वहाँ पर आप अपने नाम की ये सब चीजें अपने परिवार की कल्याण के लिए, सुख समृद्धि के लिए होलिका माता से प्रार्थना करें और ये सभी वस्तुएँ अग्नि प्रज्वलित होने से पहले ही उसमें चढ़ा देना चाहिए। बाजार से छोटे-छोटे गाय के गोबर की एक माला मिलती है, उसको सब अपनी-अपनी भाषा में क्या कहते हैं, लेकिन बाजार से ये आसानी से उपलब्ध हो जाती है। घर के प्रत्येक सदस्य को, यानी जिनके घर में चार सदस्य हैं, प्रत्येक व्यक्ति को अपने नाम से होलिका माता के ऊपर उस माला को चढ़ाना चाहिए। ये शुभता का प्रतीक है और इससे जो है हमारे जीवन में भी शुभता का आगमन होने लग जाता है।
एक बड़ी ही सुंदर बात बताती हूँ। जब आप अपने पूरे परिवार के साथ अग्नि प्रज्वलित होने से पहले ही उस स्थान की पूजा करने जाते हैं तो आप जो है सूत का धागा जब तीन बार लपेटते हैं तो परिक्रमा भी साथ साथ आप कर सकते हैं। तीन परिक्रमा करें या फिर सात परिक्रमा करें, ये पूरा परिवार मिलकर करेगा। साथ में क्या करेंगे, आप एक थाली में हल्दी को लेकर जाएँगे और जैसे ही वो सारी पूजा पूर्ण हो जाएगी, सभी सामग्री आपने दहन से पहले ही वहाँ चढ़ा दी है, तो उसके बाद हल्दी का तिलक आप वहीं बैठकर अपने परिवार के सभी सदस्यों के माथे पर लगाएँ। मतलब एक लेडी जो भी घर की स्त्री है वही सबको तिलक कर सकती है, बच्चे बड़े बूढ़े जो भी घर के लोग हैं। इससे क्या होगा, इससे आपके मन की नकारात्मकता का नाश हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं, अगर कोई व्यक्ति इस पूजा के अलग आगे बढ़ना चाहता है तो एक श्रीफल ले ले, यानी कि नारियल। नारियल आप पानी वाला भी ले सकते हैं, यानी जो जटाधारी होता है, और एक नारियल होता है जो चिकना नारियल होता है जिसमें पानी नहीं होता, तो आप दोनों में से कोई भी ले सकते हैं। अपने ऊपर से उल्टी दिशा में उसे सात बार वार के और उसे जहाँ पर होलिका माता का दहन होना है वहाँ चढ़ा सकते हैं। जो बच्चे माता रानी को पान का भोग देना चाहते हैं तो वो भी अपने हाथ में रखकर भगवान नारायण का ध्यान करते हुए, नारायण नारायण बोलते हुए, और जिस प्रकार से आपको मैं बता रही हूँ कि प्रहलाद ने भगवान का ध्यान किया, आप भी अपने आप को प्रहलाद स्वीकार करें और नारायण भगवान से कहें कि हे भगवान, हमारी भक्ति की लाज रखो और हमें भी इस समाज की अग्नि से सदैव बचाते हुए अपने चरणों का ध्यान देते रहें। इस प्रकार मन विचार करते हुए पान का भोग आप उसमें चढ़ा सकते हैं। काले तिल और काले उड़द, एक मुट्ठी काले तिल और एक मुट्ठी उड़द, यानी काले साबुत उड़द। जिन बच्चों के घर में बच्चों की शादी नहीं हो रही है, बच्चों की उम्र बढ़ रही है और कई प्रकार के काम हैं जो रुके रुके से रहते हैं, तब आप क्या करेंगे, वहीं पर होलिका माता के पास खड़े होकर जब तक अभी होलिका का दहन नहीं हुआ है, आप क्या करेंगे, उनके समक्ष खड़े होंगे और अपने ऊपर से एंटी क्लॉक यानी उल्टे तरफ से एक मुट्ठी साबुत उड़द और काले तिल उसमें छोड़ देंगे और उसके बाद प्रणाम करेंगे और उसी प्रकार से नारायण भगवान से नरसिंह भगवान से अपने जीवन की मंगल कामना के लिए उन्हें अरदास करते हुए आप उसे उसमें छोड़ सकते हैं। फिर मैं बात करूंगी कार्य की, व्यापार की, कार्यों के उन्नति तरक्की के लिए हमें क्या करना चाहिए। थोड़े से जौ ले सकते हैं और थोड़े से ले लें गेहूं के दाने, उसे भी इसी प्रकार अपने शरीर से उतारते हुए और उसमें दे सकते हैं। अभी अग्नि माता जली नहीं है, आप ये कार्य तब करेंगे जब दहन का समय होने लगेगा और उससे 10 या 15-20 मिनट पहले आप इस कार्य विधि को अवश्य कर लें। जलती अग्नि में न डालते हुए जहां पर भी ये कार्य होना है वहां पर आप आधा पौना घंटा 2 घंटे पहले दिन के समय चले जाएं और इस विधि को अवश्य कर लें। इसी के साथ साथ आप एक बात का ध्यान रखें, आप चाहें तो एक पोटली बना सकते हैं। पोटली बोले तो काले रंग का एक कपड़ा लें और उस कपड़े के अंदर आप डालेंगे नमक, नमक के साथ डालें थोड़े से काले तिल। अपने पूरे घर के ऊपर से उसका आप उतारा कर सकते हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके घर में कोई नज़र दोष लगे हुए हैं, नज़र दोष समझते हैं? नज़र दोष का मतलब होता है कि अगर आप तरक्की कर रहे हैं और आपके दुश्मन बहुत सारे आपके पीछे लगे हुए हैं, तो सबसे सुंदर ये उपाय है। और होली के दिन इस उपाय को करने से आपको जो है कई गुना फल की प्राप्ति होने लगती है। हाँ, याद रखना मेरी बात को, अगर ये कार्य अगर आपको मेरी बात पर भरोसा हो तो ही करना, अगर आपको लगता हो कि ये सब फिजूल की बात है तो इस उपाय को बिल्कुल भी नहीं करना। लेकिन अगर आपको अपने गुरु की वाणी पर भरोसा हो तो आप काले कपड़े के भीतर काले तिल और सफेद नमक की पोटली बना लें, कटोरी कटोरी जितना आधा आधा नमक ले लें या अपनी मुट्ठी के अनुसार ही उसको मापते हुए एक पोटली बनाने के बाद उसे अपने घर से उतारा करके जहां दहन होना है वहां जाकर आप इसे छोड़ के आ सकते हैं। आप सब जानते हैं कि होलिका दहन में मात्र इस, इस प्रकार की पूजा करने से, जिसमें आप साबुत सुपारी, थोड़ी सी लौंग, थोड़ी सी इलायची, थोड़ा सा कपूर, थोड़ा सा देसी घी और थोड़ी सी हवन सामग्री को आपस में एकत्रित करने के बाद अगर आप केवल 3 बार ओम नमो नारायण कह के आहुति के रूप में उसे जा, जा, डालने वाली जगह पर डाल दे जहां पर उसे जलाना है, उससे पहले ही ये सारे कार्य आपको करने हैं। याद रखें कि जब अग्नि प्रज्वलित हो जाती है, यानी कि जब उस पूजा वाले स्थान पर हम अग्नि प्रज्वलित कर दें तो हमें ध्यान रखना है तब हमें पूजा नहीं करनी चाहिए। फिर भी कभी-कभी कोई ऐसी परिस्थितियां आ जाती हैं, अगर बहुत बड़ी परिस्थिति के भीतर ही हमें उस अग्नि जलने वाली जगह पर पहुंचना चाहिए और वहां पहुंचने के बाद हमें वहां पूजा हम कर सकते हैं, अन्यथा पूरा लाभ पाने के लिए अग्नि प्रज्वलित होने से पहले ही हमें जो है इस पूजा को कर लेना चाहिए। अच्छा जी, मैं आपको बताती हूँ, आप अपने घर से थोड़ा सा एक पात्र में जल अवश्य लेकर आए और जिस जगह पर आपने ये सभी वस्तुओं को चढ़ाया है तो वहीं पर एक फूल लेकर और हल्का सा वहां छींटा लगाने के बाद उस जो लोटे में जल है उसे अपने घर पर ले जाएं और उसके बाद पूरे घर के अंदर उस जल का छींटा करने के बाद ओम नमो नारायण कह के या नारायण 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 का लगातार जाप करते हुए आप देखेंगे कि आपके जीवन में भी और आपके घर में भी भगवान के वो छींटा जो आप अपने घर में लगाएंगे उससे आपके घर का कल्याण होने लग जाएगा। सोमवार सुबह रंगों की होली होती है। देखिए, कई लोगों की बड़ी समस्या है जो रंग नहीं खेलते हैं, उनको लगता है पक्के रंग हमने लगा दिए और जो है इससे हमारे समस्या होती है, हमारा चेहरा खराब हो जाता है। जो भी बच्चे होलिका दहन का कोई उतारा कराते हैं, होलिका दहन की पूजा में अपने किसी मंगल काम की अरदास लगाते हैं, उनको सुबह उठने के बाद, स्नान करने के बाद, भगवान को प्रणाम करने के बाद घर के ही किसी व्यक्ति के साथ थोड़ा सा रंग जरूर खेलना चाहिए। इसके लिए आप बाहर ना जाए, कोई समस्या नहीं है, बाहर वालों से रंग रूप ना लगवाना चाहें तो कोई बात नहीं, पर घर में भी उन्हें थोड़ा सा रंग जरूर खेलना चाहिए। अब बात करती हूँ रंगों की। थोड़ा सा गुलाल लेकर भगवान के पास जाना है, जहां पर आप होलिका दहन करेंगे ना, तो वहां लाल रंग का गुलाल लेकर आप जरूर जाएं और उस गुलाल को आप जो है उस दहन वाली जगह पर अवश्य डालें। अगर गुलाल बच जाए तो आप सुबह उठकर उसी गुलाल से आप क्या करेंगे, भगवान को भी वही गुलाल लगाएंगे और फिर उसके बाद अपने होली की शुरुआत को भी आप उस रंग से अवश्य करना चाहिए। ठीक है, होलिका दहन इस बार कब की मैंने बोली है, रविवार को बोला है, जो कि तारीख रहेगी 24। तो आप क्या करेंगे, 24 तारीख शाम को दो लगाएंगे दीपक अपने घर के मुख्य द्वार पर। आपने पिछली बारी भी लगाए थे, अगर आप भूल गए हैं तो मैं आपको फिर से याद दिला देती हूँ। जो आप गुलाल लेंगे, आप उसी गुलाल को अपने घर के मुख्य द्वार पर थोड़ा-थोड़ा डालेंगे और उसके बाद वहां लगाएंगे दो दीपक और उस दीपक को प्रज्वलित करते हुए आप अपने घर में भगवान की आशीर्वाद की और भगवान से अपनी मनोकामना की और अपने घर की खुशहाली के लिए आप उनसे प्रार्थना अवश्य अवश्य करेंगे। आप सबको पता है कि होली का त्योहार एक ऐसा त्योहार है जिसमें हम अपने जीवन की नकारात्मकता को खत्म करते हैं और जीवन में फिर से शुभ आगमन हो जाता है। जिस दिन हम होलिका का दिन मनाते हैं, रंगों के साथ त्योहार को खेलते हैं, तब आप याद रखें कि उस रंग को जब हमने खेला है तो अब चैत्र मास प्रारंभ हो जाता है और चैत्र मास का लगना ही आपको बताऊं नया साल का लगना प्रारंभ हो जाता है। आप सबको होली की बहुत सारी शुभकामनाएं देती हूँ और आपसे आशा करती हूँ कि आप इन वीडियो को देख भी रहे होंगे। हैप्पी होली या होली की शुभकामनाएं आप मुझे दें और मेरे पूरे परिवार को दें और इस वीडियो को अच्छी तरह देख लें। और पिछले वर्ष भी जो 2023 में मैंने वीडियो बनाई थी आप उसे भी देख लें। जो भी आपको सब कुछ अच्छा लगे उसी अनुसार आप अपनी पूजा अवश्य करें। आप सभी को जय माता दी, जय भोलेनाथ।